हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत छोटा टॉपिक है, लेकिन हर बार यहाँ से क्वेश्चन आपके पेपर में आया हुआ है। नदियों के किनारे स्थित नगर, नदियों नदियों के किनारे स्थित नगर से हर बार आपके पीसीएस में, ro aro में क्वेश्चन पूछा गया है। तो चलते हैं, हम शुरू करते हैं। आपका एक टॉपिक छोटा सी टॉपिक है, लेकिन थोड़ा सा याद करने वाला है, तो मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा इसी वीडियो में मैप के थ्रू आपको पूरा याद करवा दूं। जो लोग नए होंगे वो लोग जान जाइए। घटना चक्र का हिस्ट्री और geography सीरियल वाइज से चल रहा है। नीचे प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, जाके वहां पर शुरू से आप देख सकते हैं, ठीक है। Handwritten notes, इस Handwritten notes को आप Telegram से डेली डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई आपको यहाँ पर पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद नीचे हम क्वेश्चन आंसर करेंगे, आप देखेंगे वही क्वेश्चन आए हैं जो हम यहाँ पर थ्योरी के पार्ट में पढ़ेंगे। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। प्लीज़ आप सब लाइक कर दिया करिए, ठीक है। आपका एक लाइक हमको मोटिवेट करता है आपके वीडियो लाने के लिए, ठीक है, डेली, ठीक है। तो चलते हैं, हम शुरू करते हैं। पहला क्या कह रहा है, देवप्रयाग देखते हैं। देवप्रयाग बहुत बार पूछा जाता है, देवप्रयाग कहाँ पर है, कौन कौन से, से स्थान पर, तो विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, तो चारों ये देख लेते हैं। देवप्रयाग, देवप्रयाग एक छोटा सा एक मैप है, देखिए यहाँ से ऊपर से भागीरथी निकलती है। ये देखिए गंगोत्री से कौन सी भागीरथी नदी निकल रही है, यहाँ भागीरथी निकलती है। तो ये देखिए ये सीधे आती हुई यहाँ पर देवप्रयाग में, और इधर अलकनंदा, ठीक, अलकनंदा जब ये मिल जाती हैं तो ये मतलब अलकनंदा और भागीरथी जब मिलती हैं तो वो देवप्रयाग ये बनता है, ठीक है। ये देखिए जो अलकनंदा और देवप्रयाग मिलते हैं तो यहाँ पर क्या अलकनंदा और भागीरथी जब मिलते हैं तो ये देवप्रयाग बनता है। तो यहीं से ये गंगा नदी के वो मतलब नाम से जानी जाती है, आगे चलती है, ठीक है। अब यहाँ देखिए चाहे कन्नौज की बात करें, गाजीपुर की बात करें, छपरा की बात करें, ठीक है, बिहार सोनपुर, ठीक है, चौसा, पटना, ठीक है, प्रयागराज, ये सब कहाँ पे, ये गंगा नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। अब देखिए है यहाँ पर देवप्रयाग तो भागीरथी और अलकनंदा, तो भागीरथी और अलकनंदा के तट पर कौन सा है, ये आपका देवप्रयाग है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, कह रहा है विष्णु प्रयाग, तो ठीक है विष्णु प्रयाग के बारे में देखते हैं। विष्णु प्रयाग कहाँ पर है, तो धौली गंगा और अलकनंदा के बीच में। यहाँ पर देखते हैं विष्णु प्रयाग, ये देखिए विष्णु प्रयाग अलकनंदा है ये, ये देखिए अलकनंदा और धौली गंगा इधर से आ रही, तो यहीं पर आपका विष्णु प्रयाग बनता है, ठीक है। इसी स्थान पर विष्णु प्रयाग आपका बनता है। तो अलकनंदा और धौली गंगा के पास विष्णु प्रयाग। फिर अगर नंद प्रयाग की बात करें तो ये नंदाकिनी और अलकनंदा, अलकनंदा तो सब में पड़ेगा, नंदाकिनी और अलकनंदा, ये अलकनंदा आ रही है ना, तो अलकनंदा आ रही है तो नंदाकिनी बन जा रहा है। अगर मैं पूछूँ आपसे कर्ण प्रयाग तो ये पिंडार और ये अलकनंदा यहाँ आ रही है तो ये पिंडार वो कर्ण प्रयाग बन जाता है, ठीक है। ये यहाँ पर देखिए नंद प्रयाग किसमें, नंदाकिनी और अलकनंदा मिलने से जहाँ मिलता है वो नंद प्रयाग कहलाता है। और कर्ण प्रयाग क्या कहलाएगा, जहाँ पिंडार और अलकनंदा मिलती हैं उसको क्या कहलाते हैं, उसको कर्ण प्रयाग। तो आपको याद जानते हैं क्या करना है, अलकनंदा मत याद करिए, जब विष्णु प्रयाग आ जाए तो धौली गंगा याद कर लीजिए, देव प्रयाग आ जाए तो भागीरथी याद कर लीजिए, नंद प्रयाग तो नंदाकिनी, इसको याद ही नहीं करना है, नंद से नंदाकिनी याद कर लीजिए, और कर्ण प्रयाग पिंडार याद कर लीजिए, और सब में अलकनंदा लगा दीजिए। अलकनंदा देखिए यहाँ भी है, अलकनंदा यहाँ भी है, अलकनंदा यहाँ भी है, अलकनंदा यहाँ भी है, तो चारों में क्या है, अलकनंदा लगा है। सिर्फ आपको यही याद करना है, कोई भी पूछे देवप्रयाग भागीरथी दिमाग में आ जाए और अलकनंदा रहेगा ही। विष्णु प्रयाग पूछे तो धौली गंगा अलकनंदा, ठीक है। नंद प्रयाग तो नंदाकिनी, इसको याद ही नहीं करना है। कर्ण प्रयाग तो कर्ण प्रयाग से पिंडार आ जाएगा, ठीक है। तो कर्ण प्रयाग पिंडार, तो यही चारों वर्ड याद कर लीजिए, कौन किसके, बस इसका पूरा काम ही खत्म। तो मैंने मैप में भी दिखा दिया है। अलकनंदा ये देखिए पूरी आ रहे हैं, पहले धौली गंगा मिलती है, नंदाकिनी, पिंडार, फिर ये भागीरथी, ठीक है। तो भागीरथी और अलकनंदा मिलकर देवप्रयाग बनाते हैं। ये सब स्थानों के नाम थे। अब चलते हैं यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिएगा कौन कौन सा शहर, इटावा किसके शहर, देखिए इटावा, इटावा ये यमुना नदी आ रही है, ठीक है। इधर से ये यमुना है और इधर से ये गंगा नदी है, तो यहीं पर प्रयागराज में गंगा यमुना मिल जाती हैं, ठीक है। तो यहीं, ठीक है, इससे बा-, बाद ये गाजीपुर, छपरा, सोनपुर, पटना ये है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा देख लीजिए चंबल नदी, ठीक है, इसको पहले ही बताया, चंबल नदी ये बाहर आई है, तो इसकी मतलब सहायक नदी जिसे खीरी नदी है, ठीक है, सिप्रा नदी है, ठीक है, सिप्रा, मेज नदी है, काली सिंध नदी है, बहुत इंपॉर्टेंट है काली सिंध किसकी, पार्वती नदी है, बसान नदी है, बसान आपके पेपर में पूछा गया है कि बसान नदी, ठीक है। तो बस ये सब राजस्थान से निकल रही है, इधर देखिए राजस्थान लिखा ना, इधर राजस्थान से और एमपी से, ये सब किससे, चंबल में, चंबल कहाँ, इटावा में जाके यमुना से मिलती है। हिंडन नदी भी किसकी है, सहायक नदी यमुना की, ठीक है। तो ये हिंडन नदी। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए यमुना की सहायक नदी कौन सी है, सिंध है। ये सब इसमें नहीं है, इस सबको पढ़ा चुके हैं, तीन वीडियो सिर्फ नदियों से ही हम डाल चुके हैं पिछले तीन चार दिनों में, ठीक है। अब यहाँ बेतवा यमुना की सहायक नदी, केन, ठीक है। अब केन की एक सहायक नदी धसान है, ये देखिए धसान है, ये केन बह रही है, इसकी एक सहायक नदी धसान है, ठीक है, ये याद रखिए। तो आपके पेपर में जानते हैं क्या पूछा गया है कि पश्चिम से पूरब तक, ठीक है, पश्चिम से पूरब तक नदी नदी बताइए। तो आपको पहले चंबल बताना है, ठीक है, चंबल बताना है, चंबल के बाद इस सिंध, बेतवा, केन, धसान, ये सब यही यही है, मतलब इस साइड ऐसे पड़ेगा, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर देखते हैं नदी और प्रमुख शहर। तो नदी और प्रमुख शहर में बहुत बार पूछा गया है, जितने भी आपको बता रहा हूँ ये पेपर में आपको पूछा गया है। जैसे गंगा नदी, गंगा नदी के किनारे कौन सा शहर है? तो गंगा नदी के किनारे हरिद्वार। मतलब ये चारों पांच ही नहीं पड़ते हैं, मतलब जो प्रमुख हैं वो उसकी बात मैं सिर्फ यहाँ के किया हूँ, ठीक है। और ये जो आपको पेपर में पूछा गया है हरिद्वार, ठीक है, फतेहपुर, कानपुर, सबसे बड़ा अगर पूरा पूछे सबसे बड़ा शहर गंगा नदी के किनारे कौन है तो वो कानपुर है। जनसंख्या नहीं, बड़े शहर की बात कर रहे हैं। वाराणसी, ठीक है, भागलपुर, पटना, ये सब किसके? गंगा नदी के किनारे हैं, ठीक है। ये देखिए ये गंगा नदी, ठीक है, तो गंगा नदी के किनारे कौन सा? पटना भी पड़ जाता है, ठीक है, पटना भी पड़ जाता है, इलाहाबाद भी गंगा नदी के किनारे ही पड़ जाता है। अब आपका यहाँ पर इस ऊपर देहरादून भी पड़ जाता है, ठीक, वो हरिद्वार भी पड़ जाता है, ठीक है। अब ठीक है, तो ये याद रखेंगे, इम्पोर्टेंट है, ठीक है। कानपुर, ठीक है, तो ये देखिए अभी मैं पूरा आपको मैं दे, कानपुर, फतेहपुर, हरिद्वार ये याद रखिएगा, भागलपुर याद रखिएगा, ठीक है। यमुना नदी के किनारे नई दिल्ली आपको याद नहीं कि याद ही होगा, आगरा याद ही होगा, ताजमहल यमुना नदी के किनारे तो याद ही रहता है, मथुरा याद ही रहता है, इटावा याद कर लीजिए, जो नया याद हो वही याद करिए। यमुना नदी के किनारे इटावा, इटावा के जो लोग होंगे उनको याद ही होगा इटावा। भागीरथी, भागीरथी उत्तर काशी, ये क्वेश्चन बीपीएससी 2011 में पूछा गया है। भागीरथी के किनारे उत्तर काशी स्थित है, ठीक है, कौन? उत्तर काशी स्थित है। मूसी नदी के किनारे हैदराबाद स्थित है। एक बार मैप में देखते हैं, हैदराबाद, देखिए हैदराबाद ये है, हैदराबाद यहीं पर क्या है? मूसी नदी है, ठीक है, मूसी नदी के किनारे, ठीक है, ये देखिए मूसी नदी यहीं हैदराबाद के किनारे, मतलब मूसी नदी के किनारे हैदराबाद स्थित है, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम्म, हाँ, मूसी नदी हैदराबाद, कृष्णा विजयवाड़ा, ठीक है, कृष्णा नदी के किनारे विजयवाड़ा। गोदावरी के लिए नासिक तो पता ही होगा, त्रयंबकम से वहीं से निकलती है। राजमुंद्री और नांदेड़, ठीक है, तो नासिक के किनारे नांदेड़ है, ना, ना, नासिक है, राजमुंद्री है गोदावरी नदी के किनारे। झेलम नदी के किनारे श्रीनगर है, बार बार पूछा गया है, झेलम नदी के किनारे श्रीनगर है, ठीक है। ये देखिए झेलम नदी ये बह रही है, ये इधर यहाँ पर श्रीनगर है, तो झेलम नदी के किनारे कौन सा शहर है? श्रीनगर है, ठीक है। तो याद रखेंगे झेलम नदी और श्रीनगर स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं, हम्म, झेलम नदी श्री सिंध नदी पूछ रहा है, सिंध नदी किसके किनारे है? सिंध नदी ले मतलब मतलब सिंध सिंध लेह के शहर के किनारे सिंध नदी है। तो लेह भी देख लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर नहीं दिया, लेकिन देखिए ये लेह वाला पूरा एरिया है, ये सिंध नदी बह रही है, यहीं पर लेह है, ठीक है, लेह, तो लेह के किनारे सिंध नदी है, याद रखिएगा, ठीक है। सिंध नदी सतलज, सतलज लुधियाना, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार यूके पीसीएस 2002 में पूछा गया है, ठीक है। सिंध नदी वाला 2013 में यूडीए एलडीए में पूछा गया है। अब देखिए यहाँ पर सतलज, ठीक है, सतलज नदी के किनारे, तो यहाँ क्या लुधियाना है, तो सतलज के किनारे लुधियाना शहर है, ठीक है, याद रखेंगे। अब देखिए लुधियाना है, आप साबरमती, साबरमती के अहमदाबाद गांधीनगर, ये याद रखेंगे। और सूरत, देखिए अगर आपसे अहमदाबाद पूछे तो साबरमती, ठीक है, और सूरत पूछे तो, तो सूरत में ता आ रहा है ना, तो ताप्ती लगा दीजिएगा। और साबरमती पूछे तो गांधीनगर और अहमदाबाद दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। अगर साबरमती पूछे तो गांधीनगर और वो तो साबरमती आश्रम वहीं है, तो ऐसे ही याद रख हो जाएगा, अहमदाबाद गांधीनगर। और ताप्ती पूछे तो सूरत और बैतूल, ठीक है, सूरत और बैतूल ताप्ती नदी के किनारे स्थित हैं, ठीक है। मैप में देखते हैं हम, एक ही मैप यहाँ लाए हैं, ठीक है, सॉरी। अब देखिए यहाँ पर गांधीनगर अगर बात करें या अहमदाबाद या बात करें तो ये साबरमती नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। ताप्ती नदी के किनारे सूरत स्थित है, ठीक है, ताप्ती नदी के किनारे सूरत स्थित है। और देखिए यहाँ पर ताप्ती नदी के किनारे कौन सा सूरत स्थित है और बैतूल। स्वर्ण रेखा नदी के किनारे जमशेदपुर, ठीक है, इंडस्ट्रियल एरिया है जमशेदपुर, यहीं स्वर्ण रेखा नदी के किनारे ही स्थित है। तो देखते हैं यहाँ पर इसका लोकेशन क्या है। ये देखिए स्वर्ण रेखा नदी है, ठीक है, स्वर्ण रेखा नदी, ठीक है, कहाँ से निकलती है? ये छोटा नागपुर पठार से निकलती है और यहाँ पर जमशेदपुर है, ठीक है, याद रखिएगा जमशेदपुर है, ठीक है, स्वर्ण रेखा जमशेदपुर, ठीक है।
यहाँ पर देखते हैं, स्वर्ण रेखा हो गया जमशेदपुर, इंद्रावती जगदलपुर, ठीक, इंद्रावती नदी के किनारे जगदलपुर है, नर्मदा के किनारे जबलपुर, ठीक है, ठीक है, याद रखिएगा नर्मदा धुआंधार जलप्रपात यही से बनता है। तो ये नर्मदा के किनारे जबलपुर है। क्षिप्रा उज्जैन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्षिप्रा नदी के किनारे है उज्जैन शहर बसा है, ठीक है, उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे बसा है। क्षिप्रा अभी देखिए यहीं पर हम देखे थे, ये देखिए क्षिप्रा, ये देखिए क्षिप्रा किसकी सहायक नदी, चंबल की सहायक नदी है। देखिए चंबल बह रही है, ये क्षिप्रा मिल रही, तो चंबल की सहायक नदी क्षिप्रा है। ये कहाँ से है, ये मतलब ये इस यहीं पर उज्जैन है, ठीक है। अब देखिए यहीं बताया भी गया है, जाना पावा पहाड़ी महू से ये चंबल निकलती है, ठीक है। अब देखिए रामगंगा, रामगंगा कहाँ से, बरेली से, याद रखेंगे। रामगंगा कहाँ से निकल रही है, वो मतलब रामगंगा निकल नहीं रही है, रामगंगा के किनारे कौन सा शहर है, बरेली स्थित है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, बरेली रामगंगा के किनारे। मंदाकिनी, ये तीनों आपके पीसीएस में पूछा गया था। मंदाकिनी के किनारे देख लीजिए कौन कौन सा, रामबाड़ा है, गौरीकुंड है, गुप्तकाशी। रामबाड़ा, गौरीकुंड, गुप्तकाशी। सरयू नदी के किनारे अयोध्या, ये तो पता ही होगा, सरयू नदी के। राप्ती, ठीक है, गोरखपुर, ये भी कई बार पूछा गया, रो राप्ती तो गोरखपुर। ब्रह्मपुत्रा, ब्रह्मपुत्रा गुवाहाटी, डिब्रूगढ़, ठीक है, याद रखेंगे ब्रह्मपुत्रा के किनारे गुवाहाटी और डिब्रूगढ़ है, ठीक है। चंबल कोटा, ठीक है, कोटा किसके, जहाँ पर आईआईटी और मेडिकल की तैयारी होती है, ठीक है, वहाँ पर कौन सी नदी बहती है, चंबल, ठीक है, चंबल, ठीक है, याद रखेंगे कौन सी, चम महानदी कटक। कभी भी आपसे पूछे भुवनेश्वर, तो भुवनेश्वर महानदी के किनारे नहीं स्थित है, ठीक है। दिया मीर वहाँ एक नदी बहती है, दिया वहाँ उस नदी के किनारे स्थित है। ये कई बार आपसे पूछा गया है, गलत फॉर्म में दे दिया जाता है कि भुवनेश्वर महानदी, भुवनेश्वर महानदी के किनारे नहीं है, कटक महानदी के किनारे स्थित है। अब देखिए अभी मैं क्वेश्चन दिखाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर कानपुर है। उत्तर भारत का इसको मैनचेस्टर भी कहा जाता है। यहाँ चमड़ा उद्योग प्रसिद्ध है, ठीक है, ये सब पता ही होगा आपको। तो सबसे बड़ा शहर कौन है, कानपुर है, गंगा नदी के किनारे, उत्तर भारत का मैनचेस्टर, ठीक है। अब देखिए लेह के किनारे सिंधु नदी, मतलब लेह के किनारे सिंधु नदी बहती है। भुवनेश्वर दया और कुआखाई नदी के तट पर स्थित है। भुवनेश्वर हमेशा महानदी वहाँ ऑप्शन में देता है, महानदी नहीं लगाएंगे, ठीक है। मैं बार बार कह रहा हूँ, आपके पेपर में कभी भी आ सकता है महानदी से भुवनेश्वर, तो महानदी नहीं लगाएंगे, दया और कुआखाई, ठीक है, भुवनेश्वर। अब देखिए ये ro aro में पूछा गया था आपके पेपर में, शायद 2014 में पूछा गया था, ठीक है। पूछा जबलपुर कहाँ है? नर्मदा नदी के किनारे। हैदराबाद अभी बताए हैं मूसी नदी के किनारे। कोटा पता है जहाँ पढ़ाई होती है यार, वो मतलब मेडिकल और टेक्नोलॉजी वाला, मतलब IT वाला ये, तो ये चंबल नदी, ठीक है। ये नासिक गोदावरी, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। कश्मीर में पहलगांव एक है नहीं, पहलगांव जहाँ पर कई फिल्मों की शूटिंग भी होती है, ठीक है, अपना स्विट्जरलैंड बोला जाता है पहलगांव। वहाँ लिद्दर नदी के किनारे है। पूछेंगे लिद्दर नदी पहली बार नाम सुने हैं, ये झेलम की सहायक नदी है लिद्दर नदी, ठीक है, याद रखेंगे। अब देखिए चंद्रभागा पंढरपुर, तिरुचिरापल्ली कावेरी, हम्पी तुंगभद्रा। हम्पी एक प्राचीन शहर है, ये किसके किनारे है? तुंगभद्रा नदी के किनारे है। तिरुचिरापल्ली कावेरी नदी के किनारे है, चंद्रभागा पंढरपुर के किनारे है, तो याद रखेंगे, इम्पोर्टेंट है। अब देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। अब अभी आप इसको करके, मतलब मैं क्वेश्चन पूरा करवा दूंगा, अगर आपके पास घटना चक्र हो तो उसको करिएगा, आपको काफ़ी कॉन्फिडेंस। देखिए लाइफ में सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि आपको कॉन्फिडेंस बने रहना है, क्योंकि ये पेपर है, ठीक है, यहाँ पर सभी चीज़ें होंगी, लेकिन आपको कॉन्फिडेंस को डाउन नहीं होने देना है, किसी भी तरह से आप कॉन्फिडेंस बनाए रहिए। तो चलते हैं क्वेश्चन करते हैं, अभी आपका कॉन्फिडेंस हो सकता है कुछ आए। तो अभी हम वही पढ़े हैं, जबलपुर किस नदी के किनारे? नर्मदा के तट पर, सही है। हैदराबाद मूसी नदी के किनारे, देखिए कृष्णा नदी दिया है, हम मूसी नदी भी पढ़े हैं। कोटा चंबल एकदम सही है, नासिक गोदावरी एकदम सही है। तो यहाँ पर बी वाला अगर आप साइन किए होंगे, वहाँ 2016 में आया, 14 बता रहा था, 16 में आया है, ठीक है। तो ये मूसी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, हैदराबाद। गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर क्या है? तो बीपीएससी ने यहाँ पर कानपुर माना, तो आपको कानपुर ही मानना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि जनसंख्या और में हो सकता है इलाहाबाद दे दे या पटना दे दे, लेकिन यहाँ जनसंख्या नहीं पूछा है, यहाँ कानपुर बताना है, बड़ा शहर, तो सबसे बड़ा शहर है कानपुर, ठीक है। गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर कानपुर है। कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे पर स्थित नहीं है? तो अभी हमने क्या क्या पढ़ा, ये कानपुर तो पढ़ पढ़ा, ये भागलपुर पढ़ा है, ठीक है, और उत्तरकाशी, उत्तरकाशी कानपुर मतलब नहीं स्थित है, ठीक है। उत्तरकाशी हमने कहाँ पढ़ा एक बार देखते हैं। ये देखिए हम अभी क्या पढ़े हैं, उत्तरकाशी, ये उत्तरकाशी तो ये भागीरथी नदी के किनारे स्थित है। भागीरथी मतलब जब आप यहाँ पर देख रहे होंगे तो उत्तरकाशी इस एरिया में पड़ जाता होगा, ना कि इस एरिया में पड़ता है, ठीक इसी एरिया में पड़ जाता है भागीरथी, इसीलिए भागीरथी गंगा नदी के किनारे नहीं कर सकते, ये वो उत्तरकाशी गंगा नदी के किनारे नहीं कर सकते, इस एरिया में है तो वो भागीरथी के किनारे हो जाएगा। तो याद रखेंगे उत्तरकाशी किसके किनारे है?
उत्तरकाशी भागीरथी के किनारे, फतेहपुर तो है ही है, भागलपुर कानपुर है, ठीक है। लेह अवस्थित है, तो देखिए क्वेश्चन अच्छा है, सिंधु नदी के दाएं तट पर अवस्थित है लेह, ठीक है। उज्जैन स्थित है तो क्षिप्रा नदी, अभी हम बता रहे थे क्षिप्रा नदी के तट पर उज्जैन है, ठीक है। एक से दो बार इस वीडियो को अगर आप देखेंगे तो पूरी तरह से आपको जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं सब तैयार हो जाएगा। यहाँ पर आईएएस तक क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब देखिए उज्जैन जो जो आपको पता हो लगा दीजिए। उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे है, डी का तीसरा, तो ये भी काट दीजिए, ये भी काट दीजिए। जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे, तो ये भी लगाइए। तो जबलपुर कहाँ है? नर्मदा नदी के किनारे। तो सी, सी का दूसरा, तो सी का दूसरा अभी भी आपको नहीं मिल रहा है। अब देखिए जगदलपुर बैतूल, तो जगदलपुर इंद्रावती नदी के किनारे स्थित है और बैतूल किसके किनारे स्थित है? ताप्ती नदी के किनारे। सूरत और बैतूल, ठीक है, यहाँ पर सूरत भी लिख दीजिए और बैतूल भी लिख दीजिए, ठीक है। तो ये सूरत और बैतूल ताप्ती नदी के किनारे स्थित है। तो ए का चौथा जाएगा, तो ए का चार नंबर का जाएगा, तो ये वाला सही हो गया। जगदलपुर पहला, ठीक है, तो बी वाला आपका सही हो जाएगा। आईएएस का क्वेश्चन है, देखिए सिंपल ही क्वेश्चन आया हुआ है 2007 में। अब देखिए 2019 में आईएएस में ऐसे क्वेश्चन आ गया है। कर पंढरपुर, तिरुचिरापल्ली, हम्पी। हम्पी अभी हमने कहाँ बताया है? तुंगभद्रा नदी। तो मालप्रभा कहाँ गया? नहीं, तो तुंगभद्रा, तो तुंगभद्रा नदी के किनारे कौन सा शहर है? तो तुंगभद्रा नदी के किनारे हम्पी है, ठीक है। तो जहाँ पर तीसरा है वो तो गलत ही हो जाएगा, तो तीसरा यहाँ भी गलत हो जाएगा, यहाँ भी गलत हो जाएगा, यहाँ भी गलत हो जाएगा। ये देखिए कोई, आप देखिए आपको पहला दूसरा चाहे पता हो चाहे ना, लेकिन आप क्या कर लिए, कर लिए, ठीक है। तो वही कहता हूँ, आप अगर जुड़े रहेंगे तो आप ऐसे ऐसे आईएएस का क्वेश्चन चुटकियों में करेंगे, ठीक है। तो पंढरपुर चंद्रभागा नदी के किनारे, तिरुचिरापल्ली कावेरी। अब देखिए आपके पेपर में क्वेश्चन कैसे आएगा, सिर्फ पूछ लेगा पंढरपुर किस नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। तो आपको बताना होगा चंद्रभागा नदी के किनारे स्थित है पंढरपुर, ठीक है, हिमाचल प्रदेश की नदी है ये। तिरुचिरापल्ली कावेरी नदी के किनारे, हम्पी तुंगभद्रा नदी के किनारे। पहला दूसरा सही है, तीसरा गलत था। मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित नहीं है, तो मंदाकिनी नदी के किनारे गोविंद घाट नहीं अवस्थित है, गौरी कुंड है, रामबाड़ा है, गुप्त काशी, ये अभी ऊपर ही पड़े हैं, गौरी कुंड, रामबाड़ा, गुप्त काशी, ठीक है, ये मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित है, गो, गोविंद घाट नहीं है। कश्मीर का पहलगांव किस नदी के किनारे? तो लिद्दर, ये किसकी सहायक नदी है? झेलम की सहायक नदी है, इसी के किनारे स्थित है, ठीक है। तो कश्मीर का पहलगांव किस नदी के किनारे बसा है? लिद्दर नदी के किनारे बसा है। तो बस आज के लिए बस इतना ही, थोड़ा सा छोटा सा टॉपिक था, लेकिन अभी जितना हमने नदियों के किनारे स्थित शहर हमने बताया है आपको, सिर्फ इतना आप पढ़ के अगर चले जाएंगे तो आपका वहाँ पर क्वेश्चन लगभग सही हो जाएंगे। मतलब अगर इससे क्वेश्चन आ गया मतलब नदियों किनारे स्थित शहर से, तो क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। देखिए इतना ही पढ़िए, लेकिन जितना ये दिया गया है इतना अच्छी तरह से पढ़ जाइए। मतलब ये मत सोचिए कि और हम पढ़ लें, और मत पढ़िए, सिर्फ इतना ही पढ़ लीजिए। और ये कोई भी यहाँ से अगर कोई क्वेश्चन पूछ दे, ठीक है, तो आप बता देंगे। तो यहाँ मेन मेन जो शहर है वो तो आ ही गए हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करिए, ठीक है। आपके थोड़ा सा सहयोग की ज़रूरत रहती है बस, ठीक है। तो अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।